Welcome to Sneha's Teaching. तो कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे हैं और अपना बहुत बहुत ध्यान रख रहे हैं। तो KVS की INTERVIEW SERIES चल रही है मेरे चैनल पे, जिसपे हम लोग कुछ कॉमन क्वेश्चंस उठा रहे हैं और उस पर डिस्कस कर रहे हैं कि आपसे INTERVIEW में किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया था जिसपे मैंने कुछ कॉमन क्वेश्चंस डिस्कस किए, जैसे कि आप केंद्रीय विद्यालय ही क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं, और भी इस तरह से मैंने वीडियो अपने चैनल पे बना रखा है। तो आज की भी जो वीडियो की टॉपिक है वो आप थंबनेल से समझ ही चुके होंगे कि आज मैं किस टॉपिक पे बात करने वाली हूँ। और ये क्वेश्चन जो है बहुत ही ज़्यादा पूछा जा सकता है। इसका रीज़न क्या है कि आपको चाइल्ड पेडागॉजी से क्वेश्चन तो रहेंगे ही रहेंगे। अब चाइल्ड पेडागॉजी में किसी भी पोर्शन से क्वेश्चन रह सकते हैं और आपको घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जिन्होंने सीटेट क्वालिफाई किया है वो ऑलरेडी उनने, उनके अंदर ट्रेनिंग तो कूट कूट के भरा है, है ना। तो अब बात आती है कि क्वेश्चन हमारा है, हम लोग ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए हम लोग टॉपिक पे आते हैं कि हमारा क्वेश्चन है सीधा से एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड कि आपसे पूछ दिया गया, अच्छा मैडम मान लीजिए कि आपके क्लास में बच्चा जो है वो गलत शब्दों का प्रयोग कर रहा है, आप क्या करेंगे? क्या आप उसे दंड करेंगे? क्या आप उसे पनिश करेंगे? क्या करेंगे आप उस केस में? तो ये जो क्वेश्चन है ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है और ऐसा हो सकता है। गलत शब्दों का प्रयोग का क्या मतलब है? जैसे कि जो शब्द कानों को सुनने में अप्रिय है, यानी कि वो स्कूल के एनवायरनमेंट में यूज नहीं किए जा सकते हैं, उस बच्चे के उम्र के अनुसार वो शब्द ज़्यादा भारी हैं, वो यूज नहीं किए जा सकते हैं। वो शब्द बड़े लोगों के बीच बोले जाने वाला शब्द है, यानी कि बच्चे के उम्र से बाहर है वो, ऐसे शब्द को हम लोग बच्चे के बीच नहीं रख सकते। और कोई भी समुदाय हो या बच्चा हो या बड़ा हो, उसके बीच भी प्रयोग करने जाने वाला शब्द नहीं है। तो ऐसे शब्द जो होते हैं, कोई भी, वो एब्यूसिव वर्ड हो सकता है, वो द वे ऑफ स्पीकिंग हो सकता है जो कि बच्चा अलग तरीके से बोल रहा है और जो बिल्कुल ही डिसिप्लिन के बाहर लग रहा है सुनने में, तो ऐसे वर्ड्स बैड वर्ड्स कहलाते हैं, यानी कि गलत शब्द कहलाते हैं। तो ऐसे केसेस में आ, आप एज अ टीचर क्या करेंगे? आप वहाँ, आप उस बच्चे के क्लास टीचर है, आप कैसे हैंडल करेंगे मैडम बताइए? तो आपका आंसर क्या होना चाहिए आप खुद ही सोचिए और आप सब अपना आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, क्योंकि हर टीचर डिफरेंट है, हर शिक्षक डिफरेंट है, हर शिक्षक का एक अलग पर्सपेक्टिव होता है, हर टीचर अपने अपने तरीके से हर बच्चों को डील करता है। पर एक कॉमन, एक सामान्य इसका जवाब हो सकता है जिस पर आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि ऐसे केसेस में क्या करना है। सबसे पहले तो आपको हो सकता है पैनल वाले फंसाने की कोशिश करें, वो कहेंगे कि मैम आप क्यों ना, क्या आप उसे, उस बच्चे को दंड देंगी, क्या आप उस बच्चे को पनिश करेंगी? अगर बच्चा ऐसा कर रहा है, पनिश करने में क्या दिक्कत है? वो आपको जानबूझ के फंसाएँगे आपके स्किल्स को चेक करने के लिए। तो पेडागोजी के किसी भी तरह के क्वेश्चन रहे ना, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि बच्चे को पनिश आप नहीं करेंगे किसी भी हालत में, क्योंकि पनिश करके, डांट के, डपट के एक पशु को वश में किया जा सकता है, एक आ, कोई जानवर को वश में किया जा सकता है, पर किसी इंसान को, किसी बच्चे को ऐसे वश में करना मार पीट के, ये बिल्कुल भी सही नहीं है, ये करना गलत है। तो बच्चे को आप वश में कर करके, उसे मार के, उसे पनिश करके आप उसके शब्दों को चेंज कर देंगे, ये नहीं हो सकता है। तो इसका आंसर ये हो सकता है कि सर मैं पहले जानने की कोशिश करूँगी कि बच्चा ऐसे शब्दों का यूज़ क्यों कर रहा है, ऐसे शब्दों का प्रयोग बच्चा क्यों कर रहा है, क्या रीज़न है। क्योंकि बच्चे पर सबसे ज़्यादा इफेक्ट उसके सबसे जो जो प्राइमरी सोशलाइजिंग एजेंट है, जो हम लोगों ने सीटेट में पढ़ा है, वो होती है family. School secondary socialising agent है, यानी कि जो पहला, जो बच्चा पहला समाजीकरण होता है बच्चे का, वो बच्चे की परिवार के थ्रू होता है। बच्चे का जो दूसरी तरफ, दूसरी बार जो समाजीकरण होता है वो बच्चे के विद्यालय के थ्रू होता है। तो बच्चे का पहला समाजीकरण बच्चे के परिवार से है। तो हम सबसे पहले ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये इसके अंदर जो, इस बच्चे के अंदर ये जो शब्द है, चांसेस है कि वो या तो उसकी संगति हो सकती है, पीयर ग्रुप हो सकती है, या तो परिवार से, परिवार में तो इन शब्दों का यूज नहीं होता है जो बच्चा ऐसे बोल रहा है। हम उसके रीजन को जानने की कोशिश करेंगे, फिर उन्हें बच्चे को हम समझाने की कोशिश करेंगे कि बेटा ये चीज़ सही नहीं है, आप इन शब्दों का नहीं, आप मतलब आ, हम उस चीज़ को बच्चे को राइट डायरेक्शन में ले, ले जाने की कोशिश करेंगे, उसे डेविएट करने की कोशिश करेंगे और हम रूट कॉज जानेंगे और उसे प्यार से समझा के तरीके से धीरे धीरे ही ठीक किया जा सकता है। उसे मार पीट के, डांट डपट के ऐसे नहीं ठीक किया जा सकता है। तो आप उसे सिंपली आंसर कर सकते हैं कि सर पहले तो मैं जानूँगी कि बच्चा ऐसा शब्द का यूज कर रहा है तो क्यों कर रहा है। I will try to find out the reason. मैं उस रीजन पे पहुंचूँगी, मैं उस कारण पे पहुंचूँगी कि बच्चा ऐसे शब्दों का यूज क्यों कर रहा है। मे बी आप उनके पेरेंट्स से मिलने की कोशिश करोगे, आप बच्चे को थोड़ा ज़्यादा ऑब्जर्वेशन रखोगे उस बच्चे पे, देखोगे, कोशिश करोगे जानने का कि उसके परिवार का माहौल क्या है, उसके यानी कि वो किस परिवार मतलब फैमिली से आ रहा है। आप उनके मम्मी से, पापा से कभी बात हो, पेरेंट टीचर मीटिंग हो तो आप उनसे बात करने की कोशिश करोगे। आप बच्चे की स्कूल में क्या संगति है, क्या है, आप कोशिश करोगे उन चीज़ों को समझने की। सबसे पहले आप कारण जानने की कोशिश करोगे और उसके बाद ही आप कोई स्टेप ले सकते हो। बात होती है स्टेप में आप उन्हें पनिश करोगे, आप उन्हें कहोगे कि नहीं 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 ऐसे नहीं, ऐसे करना है, this is not this is not आ, मतलब एक टीचर ऐसे नहीं कह सकता है कि आप ये एकदम ऐसे नहीं ऐसे करना है और मतलब इस तरीके का आपको टोन नहीं रखना है। आपको बहुत ही पोलाइटली बहुत ही तरीके से पैनल वाले को समझाना है कि सर मैं कोशिश करूँगी जानने का कि ये कारण क्या है और उसे धीरे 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 मैं उस चीज़ों को ठीक करने का प्रयास करूँगी, ठीक है? तो आपको चीज़ों को उलझाना नहीं है, इस तरह का क्वेश्चन होगा तो इसमें बहुत ज़्यादा उलझने की ज़रूरत नहीं है कि नहीं नहीं, अगर ऐसा होगा तो मैं उस बच्चे को क्लास से बाहर निकाल दूँगी, मैं तीन चार दिन उसे क्लास से बाहर रखूँगी, फिर पाँचवें दिन उसे समझ में आएगा कि इन शब्दों का प्रयोग नहीं करना है तो वो खुद क्लास में फिर मुझे, मुझसे सॉरी बोलेगा। ऐसे शब्दों को बिल्कुल भी यूज़ ना करें, पॉजिटिव तरफ़ ले जाए। प्रॉब्लम सॉल्विंग टीचर बने, यानी कि समस्याओं को सुलझाने वाला एटीट्यूड रखें, समस्याओं को उलझाने वाला एटीट्यूड और उलझा देने वाला एटीट्यूड आपको नहीं रखना है। आप एक शिक्षक हैं, आपको हर चीज को सकारात्मक दिशा में सोचना है कि हम इस चीज को ऐसे, मतलब इसे सही तरीके से कैसे कर सकते हैं और गलत तरीके से आपको इग्नोर करना है। तो हर हमेशा सही दिशा में जाइए, सकारात्मक दिशा में जाइए कि अच्छा अगर ये ऐसे है तो इसे इस तरीके से किया जा सकता है सॉल्व, ठीक है। तो आप ये मतलब सॉफ्ट, मैं कहना समझाना चाह रही हूँ कि इस तरह का क्वेश्चन आए तो उसे मुलायमियत से, सॉफ्ट तरीके से इसको सॉल्व करेंगे आप। इस चीज को पैनल वाले को दर्शाइए कि मैं इस चीज को सॉफ्टली हैंडल करूँगी, मैं बच्चे को पहले समझाऊँगी, मैं बच्चे कारण जानने की कोशिश करूँगी। इस तरीके से आपको समझाने की जरूरत है, ना कि आपको रूड बनना है। आप अगर आप गलती से भी ये बात बोल दिए ना कि मैं उस बच्चे को पनिश करूँगी, बस एकदम गए आप INTERVIEW से। आपने सीटेट क्लियर कर रखा है, आपको ये चीज बिल्कुल भी पता होना चाहिए कि बच्चे को किसी भी हालत में दंड नहीं देना है, पनिश नहीं करना है, उसे डांटना नहीं है, उसके कारण को समझना है कि बच्चा ऐसा क्यों कर रहा है। और जब आप कारण तक पहुँचेंगे ना तो आपको रास्ता भी दिख जाएगा। तो ये तरीका है ऐसे शब्दों को आ, मतलब इस तरह के क्वेश्चंस को डील करने का। किसी भी हालत में आप लोग पनिशमेंट की तरफ नहीं जाइएगा, दंड की तरफ नहीं जाइएगा, आप उसे बच्चे को बाहर जब भेज देंगे इसके तरफ नहीं जाइएगा, बच्चे को डांट फटकारेंगे इसके तरफ नहीं जाइएगा। आप कुछ भी जवाब दीजिए, मैंने जो कहा जरूरी नहीं आप वो जवाब दीजिए, आप जो भी जवाब दीजिए, आपको जो भी सही लगे आप वो जवाब दीजिए। बट ये बहुत जरूरी है जानना कि जवाब वही दीजिए जो सकारात्मक दिशा में हो, बच्चे के बेहत, बेहतरी में हो, यानी कि उससे बच्चे का कोई नुकसान नुकसान ना हो, और आप उस चीज को तरीके से आ, शांत तरीके से उस चीज को डील करें। तो इन सब चीजों का आपको ध्यान रखना है। बाकी आ, कोई भी तरीके का पेडागोजी का क्वेश्चन आता है तो ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है समझने की कि किसी भी तरीके का पेडागोजी का क्वेश्चन आ रहा है तो आपको उस चीज़ को बहुत ही सकारात्मक तरीके से सुलझाना है। डांटना, फटकारना, बच्चे को दंड देना, हो सकता है पैनल वाले आपको उकसाने की भी कोशिश करें कि क्या आप दंड देंगी, क्या उस बच्चे को मारेंगी, आपको बिल्कुल से ना कहना है वहां पे, है ना, कि नहीं मैं ऐसा नहीं करूंगी, मैं इस चीज़ को तरीके से आ, मतलब अपना सही तरीका बता के कैसे कर सकते हैं, सॉफ्टली कैसे कर सकते हैं, प्यार से कैसे कर सकते हैं, तरीके से कैसे कर सकते हैं, सकारात्मक रूप से कैसे कर सकते हैं, इन सब चीज़ों को आपको लाइट में रखते हुए उस क्वेश्चन का आंसर देना है, ठीक है। I hope कि अब आपको समझ में आ गया होगा कि इस तरीके का कोई भी क्वेश्चन हो तो उसको कैसे आंसर करना है। आने वाली वीडियो में ऐसे और भी क्वेश्चंस मैं लेके आऊंगी जिससे आपके आपको समझ में आएगा कि ऐसे क्वेश्चंस को कैसे डील करना है, ठीक है। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नए KVS INTERVIEW के क्वेश्चन को लेकर। तब तक के लिए सबको गुड बाय।